हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका flying abroad में। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो मैं आपको बता देती हूँ, मेरा नाम है शिल्पा। मैं अब तक फ्रैंकफर्ट में रह रही थी germany में, और अब हमारी जॉब स्विच हो रही है। तो अब हम germany का एक दूसरा सिटी है ट्रियर, जो फ्रैंकफर्ट से अराउंड टू हंड्रेड किलोमीटर्स है, तो वहाँ मूव कर रहे हैं। सो बेसिकली हम पहले भी हाइडलबर्ग में रहते थे और हमने फ्रैंकफर्ट मूव किया था around two and half years पहले, और उस टाइम पे हमारे पास ज़्यादा फर्नीचर नहीं था। तो हमने क्या किया था, हमारी जॉब की वजह से हमको रोज़ ट्रैवल करना ही पड़ता था फ्रैंकफर्ट। तो हमारा जो बड़ा फर्नीचर था वो तो हमने वहीं पे रीसेल कर दिया, और जो छोटा फर्नीचर था वो हम हमारी गाड़ी से ही जैसे डेली जब अप डाउन करते थे तो इस घर में ड्रॉप कर जाते थे। बट स्टिल हमने टुवर्ड्स the end realise किया कि वो बहुत ज़्यादा हेक्टिक था, और इस बार जब भी घर मूव करेंगे तो हम वैसा नहीं करेंगे कि खुद से ही सारा बोझा ढो रहे हैं। ऑफकोर्स उस टाइम पे हमको ये था कि हमारी कॉस्ट सेव हो जाए, क्योंकि ऑफकोर्स अगर आप प्रोफेशनल सर्विस लेते हो तो वो germany में एक्सपेंसिव तो पड़ती है। सो, इस वीडियो में यही हम आपको बताते हैं कि क्या स्टेप्स रहती है germany में relocation की, और बेसिकली जैसे हमारा कितना कॉस्ट आया। सो बेसिकली जब shifting की बात आई तो हमने भी सोचा कि खुद से करने के अलावा और क्या ऑप्शन है जिसमें हम पैसे बचा पाए। सो, फिर हमारे कुछ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने भी जैसे रिसेंटली मूव किया था, दो उन्होंने जैसे विद इन सिटी he move किया था। तो वहाँ पे विद इन सिटी क्या रहता है ना, आप जैसे सिर्फ ट्रांसपोर्टर भी कर सकते हो, सो उसकी कॉस्ट आपको उस सिनेरियो में कम आ सकती है। बट हमको थोड़ा एक तो डर भी था कि इतनी बड़ी गाड़ी germany में कभी चलाई नहीं और हमको जाना भी बहुत दूर है। तो वहाँ पे जब हमने कॉस्ट कंपेयर करी तो वो एक्चुअली सेम ही आ रही थी, because वो पर आवर इंक्रीज हो जा रहे थे। सो दो तीन जगह से हमको आर के we company है, indian की ही है, और जैसे ना बहुत सारे indian लोग हैं वहाँ पे काम करने वाले, सो हमको लगा यार लैंग्वेज बैरियर भी नहीं रहेगा तो काफ़ी सपोर्ट हो जाएगा। फिर जैसे हम उनकी वेबसाइट पे गए, फिर हमने उनके रिव्यूज़ वगैरह पढ़े, because that's very important. तो रिव्यूज़ भी गूगल पे ना मोस्टली सारे बहुत अच्छे ही थे। सो फिर हमने उनको रीच आउट किया। सो बेसिकली जब आप उनको रीच आउट करते हो तो वो आपको फिर बेसिक पूछते हैं सारे क्वेश्चंस कि आपके पास में ना कितना सामान है, और वो आपके फ़ोटो वीडियो वगैरह मंगवाते हैं, एंड then वो पूछते हैं कि आपको क्या क्या सर्विसेज चाहिए। सो, वो सारी डिटेल्स हमने उनके साथ ईमेल पे शेयर कर दी। हमारी जो भी रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग फिर उन्होंने हमें कोटेशन दे दी। वो प्राइस हमें ठीक लगी तो फिर हमने जैसे उनसे फिर डेट फाइनल कर ली कि ठीक है इस डेट पे हमें मूव होना है, आपकी अवेलेबिलिटी है क्या, वो सब फाइनल हो गया। और उसके बाद में फिर आज आप देख सकते हो पीछे वो अपना बड़ा सा ट्रक लेके आ चुके हैं एंड shifting पूरी चल रही है। सो, इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करती हूँ कि हमने उनसे क्या क्या सर्विसेज ली हैं, वो किस टाइप से काम करते हैं, और प्लस थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा भी बता देती हूँ कि अगर आपको कुछ और भी उनसे चाहिए तो क्या क्या ऑप्शंस उनके पास अवेलेबल है।
तो अभी मिस्टर एंडी कर रहे हैं बेड की unpacking. So Andy, wie geht es dir?
Super.
Yeah. And and how was how was your morning today? When did you wake up?
A little bit sick last time, but okay.
Ah, okay okay.
It's good.
सो, अभी ये लोग वॉशिंग मशीन को लेके जा रहे हैं which is really heavy. Last time हमने खुद से उठाई थी तो तीन लोगों की भी जान निकल गई थी, एंड ये लोग ऐसा लग रहा है बहुत ही इजीली लेके जा पा रहे हैं।
इजी तो नहीं है, बहुत हार्ड है।
<laughs> देख के लग रहा है। सो, इस बार हमने सारी सर्विस ले ली है। सो, आप देख सकते हो लाइक फर्नीचर भी अभी डिसमेंटल किया जा रहा है which is like really easy, क्योंकि खुद से करने लगो तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। ये प्रोफेशनल्स होते हैं, इनको आता है, तो ये पाँच मिनट में सोफ़ा खुलने वाला है ऐसा लग रहा है। तो ये आप देख सकते हैं पीछे फुल साइज ट्रक आया है जिसमें सामान की लोडिंग चल रही है एंड लाइक स्पेशियस है काफ़ी। तो I think जो हमारे घर का सामान है वो इसमें पूरा फिट इन हो जाएगा। बाकी डिपेंड करता है आपकी नीड के अकॉर्डिंग। ट्रक्स के भी जैसे डिफरेंट डिफरेंट साइज होते हैं, अगर आपके पास में कम सामान है तो छोटा वाला भी मिल जाएगा, then उसकी कॉस्ट आपको कम पड़ जाएगी। एंड इन केस आपके पास में बहुत ज़्यादा सामान है सो I am sure इससे भी बड़ा एक साइज़ आता होगा, और तो आप वो अपने लिए कर सकते हो, फिर उसकी ऑफकोर्स थोड़ी एक्स्ट्रा कॉस्ट होगी। सो, बेड पूरा डिसमेंटल हो चुका है, बस ये इतना सा ही होता है एक्चुअली, और फिर वो पार्ट होता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो सोफे को जैसे ना पूरा प्लास्टिक से कवर कर दिया गया है सो that ये ख़राब ना हो, और फिर ये इजीली जैसे स्क्रैच वगैरह से प्रोटेक्ट हो जाएगा, और इसको अभी इसमें शायद कहीं तो एडजस्ट किया जाएगा।
बेस्ट देखना।
तो ये है राकेश कुमार जी, और ये आरकेवी जो उमजुक कंपनी है उसके ओनर ही हैं। और जैसे बहुत बारी अगर अवेलेबिलिटी होती है तो ये खुद भी जाके सुपरवाइज करते हैं कि साइट पे क्या चल रहा है। सो, आज ये आए हुए हैं देखने के लिए कि सब सही से हो रहा है ना। तो इन्हीं से पूछते हैं कि ये कब आए germany और कैसे आपने ये उमजुक कंपनी स्टार्ट करी।
या मैं तो germany में बहुत छियासी से आया, मगर ये कंपनी चौरानवे से मैं चला रहा हूँ।
अच्छा,
ये भी एक थोड़ा सा इसलिए क्योंकि पहले पहले जब मैं आया, मैंने देखा, मैंने जब खुद मूव किया, मुझे भी बहुत मुश्किल हुई लैंग्वेज की और कैसे डील करना है जर्मन से। तो उसी चीज़ को लेके कि चलो ऐसा कोई काम किया जाए जिसमें पैसे भी आए और अपने लोगों की कोई हेल्प भी हो।
इजी हो पाए। हाँ
तो ये दोनों चीज़ें इसमें हो रही हैं काफ़ी सालों से, तो बहुत अच्छा लग रहा है, हेल्प भी होती है और ब्रेड एंड बटर भी इससे मिलती है। या this is good.
हाँ।
या
और आप लोग जैसे क्या क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं?
एक तो जो भी मतलब टोटली देखो, फर्नीचर को फिक्स करना, नया हो पुराना हो, क्लीनिंग का, और कहीं से भी थ्रू आउट यूरोप कहीं भी जाना हो तो हम उसको टोटली करते हैं।
अच्छा अच्छा, हाँ। और relocation?
पैक, अगर पैकिंग की सर्विस चाहिए आपको पूरी, तो वो भी पैक करके सारा लेके जाता है relocation.
हम्म। अच्छा, आपकी कंपनी है वो बेसिकली किस टाइप की कंपनी है?
ये है इंडो जर्मन, क्योंकि जर्मन का भी मूव है, indian का भी मूव है, तो मिक्स करके इंडो जर्मन कंपनी दोनों को ही हम सर्विस देते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
मगर I would say कि सिक्सटी परसेंट जो कस्टमर हैं थ्रू आउट the Europe हमारे indian ही है, उनके लिए ही ये स्पेशल है, क्योंकि जर्मन कंपनी तो और भी बहुत है, मगर हमारे साथ काम करने में डिफरेंस क्या है, हमारा स्टाफ जो ऑफिस में भी है, जो कॉल अटेंड करता है, हिंदी इंग्लिश प्रॉपर वो बोलते हैं, तो indian के लिए काफ़ी ईजी हो जाता है समझना समझाना।
indian है। हाँ हाँ, हमारे हाँ हमारे लिए भी यही फैक्टर था कि हमने जैसे आपकी कंपनी को चूज़ किया because हमको लगा यार इतना सारा सामान होता है, अगर कम्युनिकेशन ही नहीं हो पाएगी तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी।
आपको भी शायद लगा होगा। यही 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 बेस है कि लोग हमसे करवाते हैं।
हाँ
जो स्टाफ जो ऑफिस में है वो प्रॉपर गाइड करता है, असिस्ट करता है हिंदी में, जिसको हिंदी में इजी लगता है तो हिंदी में भरना, इंग्लिश में वो तो।
हाँ सही है। तो अगर ऐसे ही हर चीज़ की सर्विस अगर indian से प्रोवाइड करने लगे तो काफ़ी इजी हो जाएगी लाइफ germany में भी। आप लोगों को जर्मन भी आती है?
हम लोगों को थोड़ी आती है।
आपको?
जर्मन आती है ठीक ठाक, कोई टेंशन नहीं।
<laughs> हाँ, जैसे अगर कोई जर्मन फैमिली आपको बुलाती है तो ऑफ कोर्स।
हम जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें तीस तीस चालीस साल हो गए यहीं।
अच्छा अच्छा, पंजाबी भी सही है फिर तो।
हाँ, सब कुछ आता।
आप कहाँ जा रहे हैं? मुझे अभी पता चला कि आप उनके बेटे ही हैं, तो आप अपने पापा की हेल्प कर रहे हो बिजनेस में। बट आप अभी वो बता रहे क्रिकेट भी बहुत अच्छा खेलते हो, और जैसे यही आपका फुल टाइम है कि आप जैसे पढ़ाई वगैरह कर रहे हो कुछ और?
हाँ, खेलता हूँ। नहीं, यही फुल टाइम है।
फुल टाइम यही है।
यही यही फुल टाइम है।
सही है, फैमिली बिजनेस में लग गए।
बिल्कुल बिल्कुल।
और आपको भी जर्मन भी आती होगी फिर तो।
मुझे जर्मन भी आती है।
आप born and brought up in Germany होंगे क्योंकि ये बहुत पहले आ गए थे।
जी।
सही है। दो महीने से सुन रही थी कैसे होगा कैसे होगा, अब क्या कहना चाहते हो?
कैसे हो कर गाइस? यहाँ पे मैं शिल्पा ने जो इंट्रोडक्शन में बात बताई उससे बहुत ही सहमत होऊंगा। खुद के बस के नहीं है घर घर पूरा का पूरा घर शिफ्ट करना। बैचलर हो, तीन चार बैग हैं, दस कार्टून तक हैं, कैसे तो गाड़ी में ले जाओगे या फिर शिफ्ट कर दोगे। इतने बर्तन भांडे और इतना सामान ना हो पाए।
आप तो नींदों में ही बोलते थे मुझे ट्रियर जाना है, <laughs> मुझे सामान लेके जाना है।
मैं मैं लिटरली मुझे मुझे खौफ आ रहा था कि सामान जाएगा कैसे। इसमें तो पांच बंदे अगर आ गए तो हो सकता है, ये दो चार बंदों के खेल खेल बस का नहीं है।
रवीना बोल रही है कि shifting चल रही है, इतनी शांति कैसे है?
हाँ,
ये चार बंदे आए और आधे घंटे में ऐसे एकदम शांति में पूरा सामान ले गए।
हाँ हाँ, यही अगर हम कर रहे होते तो लड़ाइयाँ हो रही होती है, चिक्कम चिल्ली क्या है
हाँ।
मैं इसको बोल भी रही थी कि मुझे इतनी शांति अच्छी नहीं लग रही, मुझे थोड़ा शोर चाहिए, चिल्लाना चाहिए कि अरे ये हुआ नहीं, अरे ये टच कर दिया, ये वो।
वो। हाँ। <laughs> जब जब घूमने जा रहे होते हैं तभी इतनी लड़ाई होती है कि चलो चप्पल नहीं पहनी, जूते नहीं पहने, shifting में तो पागल हो जाते हैं, एक दूसरे के बाल नोच रहे होते हैं। <laughs>
ये कितना हार्ड मैट्रेस था, इसको भी बेसिकली प्रेस करके इन्होंने फिक्स कर दिया है।
सो गाइस, जैसे कुछ अपार्टमेंट्स में आपको ना पूरा अपार्टमेंट भी पेंट करके देना पड़ता है, सो वो डिपेंड करता है आपका ओनर आपसे क्या मांग रहा है। हमारे ओनर ने हमें बोला जैसी कंडीशन में हमने लिया था वैसी में दे दो, तो हमको बस कुछ छोटी मोटी फिक्सिंग करनी है, जैसे कहीं पे कुछ स्क्रैच वगैरह हो गए, सो वो सर्विस भी हमने इनसे ले ली है। सो आप अभी देख सकते हो पीछे जैसे वो वाली वॉल थोड़ी ख़राब हो गई थी तो वहाँ पे पेंटिंग चल रही है। फिर कहीं कहीं पे जैसे अगर पेंटिंग वगैरह लगाई, छोटे मोटे छेद किए, सो उनकी फिलिंग वगैरह की जाएगी।
सो, ये भी काफ़ी इजी रहता है फिर जैसे इन लोगों से ही हेल्प हो गई तो। सो, ये लोग सामान की पैकिंग और जैसे moving में तो हेल्प करते ही हैं, उसके अलावा जैसे अगर आपको अपार्टमेंट क्लीनिंग में तो वो भी ये लोग करते हैं। और इन केस जैसे आपका कुछ ऐसा फर्नीचर है जो आपको नहीं लेके जाना है अपने साथ, तो वैसे तो आप जैसे बाई खुद से भी डिस्कार्ड कर सकते हो उसको, बट ये लोग उसमें भी हेल्प कर देते हैं। जैसे जो भी सामान अगर आपको डिस्कार्ड करवाना है तो वो सर्विस भी आप इनके थ्रू ही ले सकते हैं। तो हो गई हमारी सारी पैकिंग और shifting सारा सामान। तो काफ़ी अच्छा रहा एक्चुअली हमारा एक्सपीरियंस, क्योंकि मतलब जो एक इतना सरदर्दी थी सोच सोच के कि कैसे होगा, एक बार पहले हमने खुद से करा हुआ है तो बहुत मुश्किल हुई थी, बट इस बार ऐसे चुटकियों में एक घंटे में तो पूरा घर ही खाली हो गया। तो काफ़ी ईज ऑफ माइंड भी रहा ना।
हाँ
तो आपको फैसिलिटेट हुआ जो
बिल्कुल बिल्कुल।
काफ़ी
लैंग्वेज का, जो प्रोफेशनलिटी जो आपने देखा,
मतलब आ, मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, अगर अपने लोग हो जाते हैं ना साथ में तो एक अलग ही फ़र्क पड़ता है।
बहुत बहुत।
स्पेशली जो स्टार्टिंग की प्रोसेस होती है जहाँ पे अपन कोटेशन लेते हैं, फिर पूछते हैं कि क्या क्या सर्विसेज चाहिए, तो हमें तो काफ़ी सारी सर्विसेज का आइडिया ही नहीं होता है।
लैंग्वेज में बहुत हेल्प हो जाती है।
हम्म हम्म
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, लैंग्वेज का I think guys बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि हम लोग यूके के बारे में बहुत बहुत बार सोचते रहते हैं, यूके में अपने हिंदी पंजाबी लोग बहुत हैं, बट I think अब जैसे germany में ऑडियंस बढ़ रही है, germany में जो कस्टमर्स बढ़ रहे हैं, तो उसका बहुत फ़र्क पड़ता है कि
हम्म।
It mean all in all you are satisfied with our staff और वर्क।
sir आपने पूरी सर्विस करवाई। बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, और जैसे हम हमको तो फिर भी थोड़ी बहुत जर्मन आती है, अब shifting में जैसे पापा जी वगैरह लोग भी थे, कमल भाई बहन सब थे, तो because आप लोगों को हिंदी आती तो ये लोग भी सारा बता पा रहे थे कि ऐसे कर लेते हैं, मिलके काम हो गया।
आपने भी खुद भी बहुत हेल्प की, आपके पापा ने बहुत हेल्प की।
<laughs> हाँ, तो मिलके सारा अच्छे से हो गया, तो काफी हेल्पफुल रहा।
तो हम तो रिकमेंड करेंगे कि आप भी ज़रूर आरकेवी की सर्विसेज चेक करें। ओवरऑल germany और पूरे यूरोप वाइड अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, तो ज़रूर चेकआउट करो अगर आप अपना नेक्स्ट हाउस मूव कर रहे हो तो।
सो गाइज अभी अभी डिस्काउंट की बात कर ली गई है, हमने बोला जैसे अब वीडियो बन रहा है, बहुत सारे लोग देखेंगे तो कुछ तो डिस्काउंट बनता है। सो, सर ने बोला है कि अगर आप जैसे flying abroad का नाम लेके जाओगे इनके वेबसाइट पे इनकी सर्विसेज लेने के लिए, सो टेन परसेंट ऑफ मिलेगा, है ना।
प्रॉमिस, प्रॉमिस,
वीडियो में प्रॉमिस हो चुका है। सो, अगर आपको रिसेंटली अगर shifting में कोई भी हेल्प चाहिए या फिर बाद में भी कभी, तो आप ध्यान रखना आरकेवी के पास जाके flying abroad का टेन परसेंट डिस्काउंट लेना है।
ठीक है, प्रॉमिस डन।
सो गाइस सारी shifting वगैरह हो चुकी है, ट्रक आप देख रहे हो पूरा लोड हो गया, बंद ही हो गया, और इन्होंने भी अपना सब पैक वैक कर लिया है।
सो गाइस गाइस ट्रक जा चुका है पूरा फुल्ली लोडेड होके, और यहाँ पे वेट कर रहे हैं हम लोग, जो अब हमें भी दो चार बैग डालने हैं, वो छोटे मोटे हैं। बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस। बिल्कुल बिल्कुल गाड़ी लेके आ रहा हूँ,
तो अब बस हमें निकलना है। सचिन गाड़ी ले आओ।
जल्दी से लेके आता हूँ गाइस, जल्दी।
हाँ
गाड़ी है कहाँ?
<laughs> सचिन बड़े खुश लग रहे हो। सो, ये सारा वो सामान है जो गाड़ी में जाएगा, ये अब खुद से उठाना पड़ेगा।
काफी काफी ज्यादा fragile items, but I think इतना हमारी गाड़ी में चला जाएगा।
<laughs> सो गाइस हो गया है पूरा घर खाली और हम अब जा रहे हैं लॉक करके इस घर को। सो, अब मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि ये घर काफ़ी अच्छा था। हम मुझे याद आ रहा है कि जब हम फर्स्ट टाइम इसको देखने आए थे तो हमें कितना पसंद आया था सचिन, हमने घुसते से ही बोल दिया था कि ये बहुत अच्छा है और ये हमें दे दो, जबकि हमने रात में देखा था, क्योंकि इतना अच्छा व्यू है, मतलब ये ओपन गार्डन और हर जैसे बेडरूम से भी उठते हैं तो यही गार्डन दिखता है और ऐसे बहुत ही खुली खुली वाइब्स हैं।
बहुत ज्यादा।
So I will really really miss this house. हमारा बहुत अच्छा टाइम निकला है यहाँ पे। So now tata bye bye to this house, you are really good and bye bye to Frankfurt actually. So guys हमारा ट्रांसपोर्टर तो ऑलरेडी निकल चुका था, फिर उन्होंने हमें कहा कि वो लंच के लिए थोड़ा सा ब्रेक लेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग हमने भी गाड़ी में हमारा जो भी सामान बचा था वो सब रख लिया। अब हम भी निकल गए और अब चलते हैं ट्रियर की तरफ।
बिल्कुल चला जाए। और
दो सौ किलोमीटर दिखा रहा है एग्जैक्ट, तो अभी ट्वेल्व थर्टी हुआ है, हम टू थर्टी पहुँचेंगे। सो, अब हम लोग पहुंच गए हैं ट्रियर और सिर्फ चार किलोमीटर बचा है, उसके बाद में आ जाएगा घर। सो, अब जाके और फिर पूरा सामान अनलोड करना है। सो गाइस हम लोग पहुंच गए हैं हमारे नए घर जो कि है ट्रियर में। काफ़ी अच्छा मौसम है और बाकी हमारा ट्रक हमसे पहले पहुंच चुका था। अभी होगी सामान की अनलोडिंग, देखो आप कितना ज़्यादा पूरा भरा हुआ है, but I am sure help है तो फिर इजी रहेगा। तो गाइस काफ़ी कुछ सामान आ गया है, अब ये डाइनिंग टेबल भी आ गई है और अब उतरने वाला है ये सोफे का बड़ा पीस। और ये आ गया घर में सोफा जहाँ पे मैक्सिमम टाइम निकलता है हम सब का। सो, अभी स्टार्ट हो गया सोफा बनने का प्रोसेस, क्योंकि ये लोग जैसे यहाँ असेंबली में भी हेल्प करते हैं, सो वही चल रहा है अभी। ये लोग हमारा फर्नीचर बना भी देंगे, so that will be very easy. दो मिनट पहले सोफा बना था और हम लोगों ने बस इधर उधर देखा कि कितना सामान बच रहा है और इतने में आके देखा तो आधा बेड भी बन चुका है। सो ऐसे लग रहा है काफ़ी फास्ट फास्ट काम हो रहा है। सो ऐसे बहुत ईज ऑफ माइंड लग रहा है। सो गाइस हम थ्री थर्टी यहाँ पहुँचे थे और अभी फोर फोर्टी हुआ है। Exactly one hour ten minutes में सारा सामान अनलोडिंग हो गया, काफ़ी सारा फर्नीचर बन भी गया है। सो, काफ़ी फास्ट है इनकी सर्विस। बाकी I think अब इन लोग का काम हो गया है, हमने बाकी बोला हमारा फर्नीचर वगैरह है वो सेट वगैरह हम हमारे हिसाब से कर लेंगे। सो, काफ़ी फास्ट रहा लाइक अनलोडिंग, है ना। और बाकी अगर मैं ये बताऊं आपको कि अगर जैसे आरकेवी की सर्विसेज आप भी लेते हो अपने shifting या relocation के लिए, सो बेसिकली जैसे वो आपको moving में तो हेल्प करते ही हैं, घर हो या ऑफिस हो। उसके अलावा जैसे कि मैंने वीडियो में बीच बीच में आपको दिखाया भी, जैसे थोड़ा बहुत अगर कुछ टचअप में हेल्प चाहिए घर में, अगर तो लैंडलॉर्ड आपको भी अगर ऐसे बोलते हैं कि you know ठीक ठाक जैसी कंडीशन में दिया था वैसे में दे दो, फुल पेंट नहीं रिक्वायर्ड है, तो उसमें भी वो आपको हेल्प कर देंगे। उसके अलावा जैसे आपका अगर सामान पैकिंग वगैरह रहेगा तो उसमें वो आपको हेल्प कर देंगे, क्लीनिंग में कर देंगे, क्लियरिंग आउट अगर आपको कुछ डिस्कार्ड करना है लगेज तो जैसे कि मैंने आपको बताया उसमें भी आपको हेल्प मिल जाएगी।
सो, ये सब सर्विसेज के लिए आप देख सकते हैं, हमारा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा तो हम डेफिनेटली रिकमेंड कर सकते हैं। और अगर बात की जाए कॉस्टिंग की तो अगेन वो डिपेंड करेगा आपको क्या सर्विस लेनी है उस पर, लेकिन इनकी जैसे ना दो तीन टाइप की कॉस्टिंग है। एक है जिसमें ये फिक्स्ड कॉस्ट बताते हैं, आपसे पूछ लेते हैं कितना सामान है, कितना दूर जाना है वगैरह वगैरह, उसके अकॉर्डिंग आपको कोटेशन दे देंगे। सेकेंडली आपको जैसे आवरली बेसिस पे दे देते हैं, और थर्डली आपको जैसे ट्रांसपोर्टेशन दे देंगे फिक्स्ड, एंड then उसके बाद में फिर कितना आवर आपने काम करवाया, कितने लोग आए, उसके अकॉर्डिंग। सो फ्लेक्सिबल है, तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि क्या कोटेशन आपके लिए बैठता है। अगर हम बताएं, जैसे हमने इनसे पैकिंग में सपोर्ट लिया और moving में लिया, एंड then फिर जैसे फर्नीचर में भी हेल्प ली और थोड़ा बहुत उन्होंने हमारी टचअप वगैरह में भी हेल्प की। सो, हमको जो टोटल कॉस्ट पड़ी वो है thirteen hundred ten euros with taxes and everything included. So यही था। I hope ये वाली जो भी हमने हमारा relocation का प्रोसेस जो आपके साथ शेयर किया वो सारा आपको हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको भी चाहिए या फिर आपको किसी को रेकमेंड करना है तो इनकी वेबसाइट का लिंक, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह सब हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, सो आप चेक कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने वीडियो के बीच में बताया था, अगर आप flying abroad का बोलेंगे इनको, सो ये लोग आपको जो भी आपकी फाइनल कॉस्टिंग होगी उस पर टेन परसेंट डिस्काउंट देंगे। So you can avail that also. So अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, so thank you so much for watching. Video को लाइक करना and I will see you in my next video. Bye and take care.